हेलो, आप देख रहे हैं NDTV India, आपके साथ मैं हूं अनीशा। अगर आपका आधार कार्ड 10 साल से ज़्यादा पुराना हो गया है और कभी भी अपडेट नहीं हुआ है तो ये खबर आपके लिए है। सरकार ने आधार कार्ड को अपडेट करने के लिए देश के करोड़ों लोगों को बड़ी राहत दी है। सरकार ने फ्री में आधार कार्ड डिटेल्स को अपडेट करने की डेडलाइन को अब 14 जून तक बढ़ा दिया है। पहले ये डेडलाइन 14 मार्च की थी। इसका मतलब ये है कि अब आधार कार्ड होल्डर्स को अपने आधार में आइडेंटिटी और एड्रेस प्रूफ को अपडेट करने के लिए चार महीने का समय मिल रहा है। ऐसे में अगर आपने ये जरूरी काम अभी तक नहीं कराया है तो इसे फटाफट निपटा लें। अगर आप समय पर अपना आधार कार्ड अपडेट नहीं कराते हैं तो कई जरूरी काम अटक सकते हैं। आधार में गलत जानकारी होने की वजह से आप कई स्कीम्स का लाभ नहीं उठा पाएंगे। हालांकि आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप माय आधार पोर्टल पर जाकर फ्री में आधार अपडेट करा सकते हैं। ये सर्विस केवल माय आधार पोर्टल पर ही उपलब्ध है। वहीं अगर आधार कार्ड सेंटर जाकर आधार कार्ड अपडेट कराते हैं तो आपको इसके लिए पचास रुपए फीस के तौर पर देना पड़ेगा। बता दें कि आधार कार्ड आजकल सबसे जरूरी डॉक्यूमेंट में से एक है। सरकारी योजना का लाभ उठाना हो, बैंक अकाउंट खुलवाना हो, सिम कार्ड खरीदना हो या फिर घर खरीदना हो, इन सभी काम के लिए आधार कार्ड बहुत जरूरी माना जाता है। फिक्स्ड डिपॉजिट या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए भी आधार कार्ड बहुत जरूरी है। इसलिए 10 साल से ज़्यादा पुराना आधार कार्ड इस्तेमाल कर रहे लोगों को अपनी तमाम जानकारी दोबारा से अपडेट कराने के लिए कहा गया है। अगर आप ऐसा करा लेते हैं तो आपको किसी भी तरह की सेवाओं का लाभ आसानी से मिल पाएगा। इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।